नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। हमारे इस खास कार्यक्रम शख्सियत में आज हम आपको एक ऐसी हस्ती से मिलवाने जा रहे हैं जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है, जिन्होंने अपनी आज जिस मुकाम पे है उसको पाने के लिए किसी पगडंडी का सहारा नहीं लेना पड़ा। अपनी काबिलियत के अनुसार वो आज इस मुकाम पे पहुंचे हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राज्य मंत्री दानिश अंसारी जी की, जिनसे आज हम रूबरू कराएंगे और आपको मिलवाएंगे और जानेंगे उनके जीवन से जुड़े कुछ अनसुने किस्से। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस खास कार्यक्रम शख्सियत में। तो आपने जिस तरह से छात्र जीवन से अपनी राजनीति की शुरुआत करी है, एबीवीपी से जुड़े रहे हैं, तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपकी छात्र राजनीति से जुड़े कुछ किस्से, किन-किन चुनौतियों का सामना करना पड़ा और जो आपके दोस्त रहे उनका कितना योगदान रहा आपको इस शिखर तक पहुंचाने में।
देखिए, मैं मूलतः Ballia का रहने वाला हूँ। Ballia जो है Uttar Pradesh में सबसे जो है पूर्वी छोर है और वहाँ मैंने अपनी बारहवीं क्लास ट्वेल्थ तक की पढ़ाई की वहाँ से, होली क्रॉस स्कूल से। और वहाँ से निकलने के बाद मैं ग्रेजुएशन करने लखनऊ विश्वविद्यालय आया, जहाँ मैंने बीकॉम किया। और उस बीकॉम करने के दौरान मुझे छात्र राजनीति में मैं इंटर किया, क्योंकि शुरुआत से ही जो एक Ballia के बारे में धारणा है कि वहाँ के लोग थोड़ा सा पॉलिटिक्स पसंद करते हैं, तो वही धारणा मेरे अंदर भी थी, मेरे खून में भी थी। तो एक छात्र राजनीति के प्रति झुकाव मैं लखनऊ विश्वविद्यालय में जब आया तो मेरा हुआ और वहाँ मैंने छात्र राजनीति की शुरुआत की। और छात्र राजनीति करते हुए जब मैं कैंपस में एक आम छात्र की तरह, छात्र नेता की तरह घूमा करता था, तो मैंने देखा कई दल, कई संगठन थे जो कि छात्र, कई संगठन थे जो कि यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स के लिए काम करते थे। उसमें एन एस यू आई थी, आइसा थी और भी कई वो थे। लेकिन मेरा एक झुकाव जो है वो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ए बी वी पी, उस उनके जब मैं कार्यकर्ताओं को देखता था तो मैं मुझे उनके अंदर एक अलग जज्बा दिखता था। वो कैंपस में जो है वो जाते थे, छात्र हित की जो मूल मुद्दे हैं उसके लिए ईमानदारी से लड़ते थे, उनके लिए कोशिश करते थे। और उनके अंदर एक एक अजीब सा मतलब चार्म था, एक अजीब सा अट्रैक्शन था, एक अनुशासन था। तो उस वजह से मैं आकर्षित हुआ टुवर्ड्स अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद। और तब मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कार्यक्रमों में धीरे धीरे एक दो बार जाने लगा। शुरुआत में कई लोगों ने मुझे कई सारी बातें टोकी ये, तो मैं कहा कि मैं जाता हूँ, देखता हूँ। लोग तो कहते ही हैं दस, हर लोग की अलग अलग धारणा होती है। लेकिन जब मैं अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के कुछ कार्यक्रमों में गया तो मैंने पाया कि वाकई वो जो है स्टूडेंट डेवलपमेंट की बात करने वाली ऑर्गेनाइजेशन है, जो छात्र हित की बात करती है, छात्र हित की लड़ाई लड़ती है। और कोई भी लड़ाई जो अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद लड़ती है तो वो शुरुआत से लेकर अंत तक वो लड़ाई लड़ती है जब तक उस समस्या का समाधान नहीं हो जाता। तो मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के बारे में। तो मैं एक झुकाव अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के लिए वहीं से बढ़ा मेरा।
उसके बाद मैं धीरे धीरे उनके प्रोग्रामों में आने जाने लगा और फिर संगठन में मैं कई दायित्वों पे रहा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के। हमारे यहाँ दायित्व कहा जाता है, पद नहीं कहा जाता, क्योंकि ये कहा जाता है कि हमें एक दायित्व मिला, एक जिम्मेदारी मिली है और उस जिम्मेदारी का निर्वहन हमें करना है।
जी।
तो एक मैं विश्वविद्यालय इकाई मंत्री रहा, लखनऊ महानगर सह मंत्री रहा और भी कई सारे विभिन्न दायित्वों पर रहा। और उन दायित्वों का मैं जब रहा तो मैंने स्टूडेंट हित के लिए, छात्र हित के लिए बहुत सारे आंदोलनों में सहभागिता की, बहुत सारे धरने हैं, प्रदर्शन हैं, इन तम, तम, तमाम जगहों में शामिल हुआ और तमाम अपने छात्रों के साथ मैं कदम से कदम मिला के छात्र हित की बात की, मैंने छात्र हित की आवाज़ उठाई, छात्र हित की लड़ाई लड़ी। बहुत सारे मुश्किलों का सामना करना पड़ा, पुलिस की लाठियाँ भी खाई। हम लोग धरने पर बैठा करते थे। मुझे याद है अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के एक धरने पर हम लोग बैठे थे विश्वविद्यालय वाइस चांसलर के खिलाफ, जो उन्होंने कई सारी ऐसी स्कीम्स लाई थी जो छात्र हित के लिए नहीं थी उस समय।
जी।
तो बारिश हो रही थी तो हमने ये डिसाइड किया मौसम ख़राब हो रहा है, तो ये हुआ कि सरस्वती एक नंबर गेट पे सरस्वती जी की प्रतिमा है, उसी पे वहीं पेड़ है, उस पेड़ के नीचे जो है हम लोग धरना दिया करते थे। तो वहाँ बारिश होने लगी तो हम कहा हम लोग कहे कि यार बारिश हो रही है, क्या किया जाए। तो हमने डिसाइड किया कि बारिश में भी बैठेंगे। तो ज़बरदस्त बारिश हो रही थी और हम लोग जब बारिश में बैठे, भीगे, सूखे, तबीयत ख़राब हुई, लेकिन फिर भी हम लोग ने छात्र हित से इतर डिगे नहीं, हम अपने मांगों के से हटके हम लोग ने जब तक अपनी मांगें मनवा नहीं ली तब तक हम वहाँ से हटे नहीं। और भी इस तरह के कई आंदोलन है, हमने भूख हड़ताल भी की थी, करीब दो तीन दिन तक रहा, उसमें तबीयत भी हमारी बिगड़ी, हमारे कई साथियों की बिगड़ी। सबके साथ से हम लोग एक साथ जब बैठते थे तो एक दूसरे की ऊर्जा से हम लोग, जो हम लोग की युवा ऊर्जा थी, सारे कर्ता, सारे कार्यकर्ता, सारे छात्र, उनकी ऊर्जा से हम लोग कई दिन तक हम लोग भूख हड़ताल पे बैठे रहे, वो भी मांग मान ली गई। और भी कई सारे आंदोलन, धरने, प्रदर्शन हमने छात्र हित के लिए किए। तो एक वहाँ से सफ़र शुरू हुआ विद्यार्थी परिषद से, और उस सफ़र को पूरा करते करते और भी कई दायित्व Uttar Pradesh सरकार में मैं उर्दू भाषा समिति है जो फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी, उसका भी मैं सदस्य रहा तीन तीन साल।
जी।
अभी चुनाव से पहले भी मैं Bharatiya Janata Party अल्पसंख्यक मोर्चे का प्रदेश का महामंत्री रहा और अभी वर्तमान सरकार में मुझे राज्य मंत्री का दायित्व दिया गया है। तो ये एक सफ़र है, बहुत लंबी कहानियाँ हैं, बहुत सारी कहानियाँ हैं और बहुत अच्छा लगा कि हम लोग स्टेप बाय स्टेप एक एक कार्यकर्ताओं का प्यार, आशीर्वाद, स्नेह पाते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं।
जी।
और इसमें ख़ास तौर पे जो मेरे माँ बाप हैं, मेरे साथी हैं, इन सब का बहुत बड़ा रोल है। आ, मेरी फैमिली है, उसका बड़ा रोल है। तो इन बिना इनके साथ के मैं यहाँ तक निश्चित तौर पे नहीं पहुँच सकता। और मैं मानता हूँ आज यहाँ बैठ के, इस कुर्सी पे बैठ के जब मैं देखता हूँ तो मैं सभी मेरे जितने युवा साथी हैं, जितने भाई बंधु, जितने लोग पॉलिटिक्स में हैं या जो भी कर रहे हैं, जॉब में है, या कि दोस्त और फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
हमको हम अपने सच्चे दोस्त जो हैं उनका साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए, अपनी फैमिली के साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि वही हमारे लिए एक एनर्जी का काम करते हैं। बहुत बार डीमोटिवेट हुआ, लंबा सफ़र, अभी आपको लगता होगा यंग एज में हम लोग बन गए, लेकिन इस एज में भी बहुत लंबा संघर्ष रहा। जैसे हम बताया कि हम लोग भीगे, लाठी खाई, पैसे नहीं हुआ करते थे छात्र राजनीति में हम लोग के पास, तो कटिंग चाय पिया करते थे, एक समोसे में दो दोस्त हम लोग खा लिया करते थे तब। अब तो खैर हम लोग समोसा खरीद सकते हैं, लेकिन तब ऐसा संघर्ष हुआ करता था कि हम लोग पास चाय पीने का पैसा नहीं होता था। तो हम लोग, जैसे मैं Ballia से कोई लोग आते थे, सीनियर लोग, तो उनके साथ हम लोग लखनऊ में घूमते टहलते थे, इस लालच में कि उनके साथ रहेंगे तो अच्छा बन मक्खन चाय खाने को मिल जाएगा, <laughs> कुछ दो दो वक्त की रोटी मिल जाएगी। और जब हम लोग रहते तो सब दस बारह पंद्रह सब लड़के एक साथ रहते थे, सब छात्र थे। तो हम लोग का एक एक बहुत स्पेशल और चीज़ थी, जब कोई हमारा Ballia से या मऊ, गाजीपुर या कहीं से भी और भी अन्य जगहों से कई सारे सीनियर्स आते थे या कई सीनियर जो जॉब करते उनको आते थे, तो हम लोग उनको अपने कमरे में बुलाते थे, उनकी सेवा सत्कार करते थे, इस इस लालच में कि शाम को जो है उन्हीं के पैसों से हम लोग पनीर खाया जाएगा, तो कम से कम पनीर खाने को मिलेगा, अच्छा खाना खाने को मिलेगा। तो ऐसे करते हंसते खेलते जूझ जूझते संघर्ष करते हम लोग यहाँ तक पहुँचे। अच्छा लग रहा है कि आज सबके हमारे जो दोस्त यार साथी परिवार फैमिली, इन सब के प्यार आशीर्वाद सहयोग से आज मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। सबका आभार है, सबका रोल है इसमें।
तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में तो आपके दोस्तों ने आपका काफ़ी सहयोग किया ही है। जब आपको राज्य मंत्री बनाया गया, जब आपको शपथ दिलाई गई, तो उसके बाद कौन-कौन से ऐसे दोस्त रहे जिन्होंने सबसे पहले आपको शुभकामना दी, जिनको आप कभी नहीं भूल सकते हैं?
तमाम हमारे यहाँ Ballia से लेके लखनऊ विश्वविद्यालय परिवार, सब लोग छात्र जो स, आ, स, राज, राजनीति के जो लोग जुड़े हैं, यहीं के नहीं तमाम यूनिवर्सिटीज़ के, अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ के, Meerut university, Aligarh university, Gorakhpur university, BHU, तमाम जगह के जो छात्र को हम लोग हम लोग विद्यार्थी परिषद में काम किया, छात्र राजनीति से हम लोग रहे, तो हर जगह से एक कनेक्टिविटी बनी, छात्र संघ से एक कनेक्टिविटी बनी, तो हर छात्र संघ से ही हमें बधाई मिली। और लोग मैंने पूरे हृदय के साथ, मैंने मैं अगर मंत्री बना तो मुझे ये फील हुआ कि हर वो व्यक्ति जो रा, छात्र राजनीति से जुड़ा है, जो समाज से जुड़ा है, वो अपने आप को मंत्री फील कर रहा है। तो ये मेरे लिए बहुत गर्व की बात थी कि मेरे बनने से तमाम लोगों को ये महसूस हो रहा है कि वो बने हैं। एक आम जो छात्र नेता, एक आम जो कार्यकर्ता, एक आम जो पदाधिकारी, जो व्यक्ति काम करता है ग्राउंड पे, जो जो ख्वाब देखता है, वो ख्वाब उसका मेरे रूप में पूरा हुआ है। और मैं बना हूँ तो हर अभी आपसे पहले भी कई सारे लोग संगठन के लोग आए, छात्र संघ के लोग आए थे, अभी भी कई लोग बैठे हुए हैं, तो आप उनको ही लग रहा है कि नहीं दानिश आज़ाद अगर बने तो मैं बना हूँ। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है जो मुझे और मेहनत करने का जज्बा दे रही है कि अब मुझे और मेहनत से जो जिम्मेदारी मिली है तो अपने छात्र संघ के लिए, अपने युवा वर्ग के लिए, अपने समाज के लिए काम करना है। तो ये जो जज्बा मुझे मिला है तो मैं अब दुगनी रफ्तार से इस दिशा में काम करूँगा।
जी, आपने बहुत अच्छी एजुकेशन पाई है, डबल मास्टर्स किया है, इतना पढ़ने लिखने के बाद आपने राजनीति में आना चुना, आखिर कौन सी ऐसी चीज़ थी जिससे आपको राजनीति में आने की प्रेरणा मिली? क्योंकि कहते हैं कि कोई ना कोई ऐसी चीज़ देखता है इंसान कि इसमें ये कमी है, इसको हम राजनीति के जरिए ही दूर कर सकते हैं, तो वो कौन सी कमी थी इसको दूर करने के लिए आपने राजनीति में आना सही समझा?
नहीं, हम मेरे आदर्श जो है हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेना में चंद्रशेखर आज़ाद जी को बहुत मानता हूँ, मैं उनको फॉलो करता हूँ। और मैं अगर मेरे मोबाइल अगर आप देखेंगे तो हाँ, मेरे मोबाइल में भी देखिए मैं चंद्रशेखर आज़ाद जी का जो है वॉलपेपर लगा के रखता हूँ। तो जो युवाओं के लिए एक है कि भाई युवा जो है पढ़ लिख के केवल नौकरी ना करे, आ, केवल बिजनेस ना करे, राजनीति में भी युवाओं का आना बहुत ज़रूरी है। ये सोच मेरी शुरुआत से ही थी और एक शिक्षित राजनेता होना बहुत ज़रूरी है, ये सोच भी थी। तो अक्सर ये कहा जाता था जो नेतागिरी करता है पढ़ते नहीं है, लेकिन अब आप देखिए आज के दौर पे मैंने जो है ग्रेजुएशन किया, पोस्ट ग्रेजुएशन किया, फिर से दो बार मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया। अब मैं अगर आगे भी पढ़ना चाहूँगा, मैं पीएचडी वगैरह की तरफ भी बढ़ूँगा। तो आपका जो थॉट है उसको और वृद्धि मिलती है एजुकेशन से। एजुकेशन आपको सोचने के और कई एंगल डेवलप करता है। इसीलिए समाज का कोई व्यक्ति हो, चाहे वो पॉलिटिक्स में हो, चाहे बिजनेस में हो, चाहे जॉब में हो, मेरा पर्सनल ये मानना है कि उसको एजुकेशन से एक जुड़ाव रखना चाहिए, जो कि मैंने किया। पॉलिटिक्स में होने के बावजूद भी मैंने रेगुलर अपनी पढ़ाई जारी रखी और उस पढ़ाई का फ़ायदा ये हुआ कि मुझे सोचने के कई दृष्टिकोण मिले। किसी एक चीज़ पे सोचने का, विचार करने का मुझे कई सारे थॉट मिले। पढ़ने से क्या होता है, आपको और जानकारी मिलती है और आप जानकारी आपको मिलेगी, आप जानकार होंगे तो आप अपने डिसीजंस और अच्छे और बेहतर बना पाएंगे। तो इसलिए पढ़ाई निश्चित तौर पे बहुत ज़रूरी है। और ख़ास तौर पे मैं तमाम अपने युवा साथियों से, अल्पसंख्यकों से कहना चाहूँगा कि हम जो भी चीज़ कर रहे हैं, जिस फील्ड में भी हैं, जो भी मेरा हमारा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है, उस फील्ड, अब तो देखिए पहले एजुकेशन की एक लिमिटेशन थी, अब तो एजुकेशन इतना ब्रॉड लेवल पे हो गया है। आपका जो इंटरेस्ट है, आपको पेंटिंग का शौक है तो आपको उसके लिए कोर्सेज हैं, आपको मतलब ड्राइंग का शौक है तो उसके लिए अलग कोर्स है, आपको मतलब कंस्ट्रक्शन का वो शौक है तो उसके लिए अलग कोर्स है, आपको अगर बैंकिंग का शौक है तो उसके लिए अलग कोर्स है। आपके जो शौक है उस पर भी कोर्सेज आज के दौर में डेवलप हो चुके हैं। तो हमारे लिए तो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि हम इस मतलब इन चीज़ों का हम फ़ायदा उठा पाएँ। जो हमारा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट है उससे रिलेटेड हम कोर्स करें, उससे रिलेटेड हम सर्टिफिकेट हासिल करें, उससे रिलेटेड डिग्री हासिल करें, ताकि हमारी जो सोच है, हमारा जो इंटरेस्ट है उसको और धार मिल सके। तो एजुकेशन तो सबसे मूल रास्ता है अपनी सफलता पाने का।
जी, आप सबसे युवा नेता हैं, इतनी कम उम्र में आपको इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिली है, अल्पसंख्यक कल्याण एवं वक्फ बोर्ड की जो जिम्मेदारी मिली है, तो इसके लिए आपके विजन क्या है? आप किस तरह से अपने दायित्व को निभाएंगे?
देखिए, बात करूं मैं अपने डिपार्टमेंट की, तो हमारे डिपार्टमेंट में पिछले पाँच साल में आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में, हमारे जो पूर्व मंत्री थे मोहसिन रजा जी के नेतृत्व में बहुत अच्छे अच्छे काम हुए। अब मेरा विज़न है कि जो पिछले पाँच साल में काम हुए हैं उनको और अच्छा और आगे तक ले जाना है, और भी वक्त के साथ साथ जो ज़रूरतें जो और डिमांड्स आती हैं उनको भी हमको शामिल करना है। मदरसा एजुकेशन के रिफॉर्मेशन के लिए भी पिछले पाँच साल में जो काम हुए हैं, आगामी समय में हमको उसको और बेहतर से बेहतरीन बनाना है, इस दिशा में भी काम करना है। मदरसे का जो बच्चा है वो भी जो है दीनी तालीमात के साथ साथ दुनियावी तालीमात हासिल कर रहा है। आज आज वो मैथ्स भी पढ़ रहा है, कंप्यूटर भी पढ़ रहा है, साइंस भी पढ़ रहा है, तो इससे वो सब ये पढ़ाई पढ़ के वो समाज के मुख्य धारा से जुड़ रहा है और राष्ट्र निर्माण में अपनी सक्रिय भूमिका निभा रहा है। इसके साथ साथ जो हमारे महापुरुष हैं, जो हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं, उनके बारे में भी मदरसे में पढ़ाया जाए, इस दिशा में भी हम कदम आगे बढ़ाएंगे ताकि जो हमारे मदरसे का बच्चा है वो जान सके कि आज हमारा भारत देश इतना महान है तो उसके पीछे किन लोगों का हाथ है, कितने महत्वपूर्ण योगदान है, कितनी कुर्बानियां हैं जिससे हम यहाँ तक पहुँचे हैं। तो इन चीज़ों को भी हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। साथ ही साथ जो अल्पसंख्यक बाहुल्य जो बस्तियां हैं वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी हम काम करेंगे, वहाँ की पेयजल व्यवस्थाएं और अच्छी हों उसके लिए भी हम काम करेंगे। और भी कई सारी चीज़ें अभी हम लोग विभागीय बैठक करेंगे और भी कई सारे इनपुट हम, हमको मिलेंगे, तो उस दिशा में भी हम पॉजिटिव काम करने के लिए पूरी तरीके से प्रतिबद्ध हैं।
जी, तो आपने अपने काम के बारे में बता दिया, करियर के बारे में बता दिया। अब ये जानना चाहते हैं हम कि आपने बीजेपी को ही क्यों चुना? बीजेपी की कौन सी ऐसी नीतियां हैं जिससे आप प्रभावित हुए और बीजेपी से जुड़े?
देखिए, मैंने जैसे बताया कि जब मैं छात्र एक आम छात्र था, छात्र राजनीति में था, तो मेरा झुकाव विद्यार्थी परिषद की तरफ हुआ। तो वैसे ही जब मैं मेन स्ट्रीम में जब मैंने देखा तो मैंने देखा कि पूरे देश को एकजुट करने की बात, पूरे देश को आगे बढ़ाने की बात, पूरे देश के लिए ईमानदारी से काम करने की बात कोई अगर पार्टी कर रही है तो वो है Bharatiya Janata Party कर रही है। तो बट ऑब्वियस है, कोई भी व्यक्ति अगर अच्छा पॉजिटिव सोच रखता है तो उसका झुकाव अपने आप इस दिशा में हो जाएगा। वही मेरे साथ भी हुआ। तो मैंने जब सोचा कि मेरा रोल अपने मेरे मैं अपने आप को राष्ट्र निर्माण में क्या भूमिका मेरी रह सकती है, तो मुझे दिखा एक ऐसी पार्टी, Bharatiya Janata Party, जिसमें मैं काम करके अपने देश को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे सकता हूँ। तो इस तरह मेरा झुकाव Bharatiya Janata Party की तरफ हुआ। तो वहाँ मुझे Bharatiya Janata Party का अल्पसंख्यक मोर्चे का प्रदेश महामंत्री बनाया गया। और मैंने और मुझे मैं एक और आपको बात बता दूं, मुझे जितने भी मेरे शीर्ष नेतृत्व थे उन्होंने मुझे सख्ती से कहा कि मुझे माइनॉरिटीज़ के बीच में जाना है, उनके उत्थान के लिए काम करना है। जो योजनाएं सरकार की चल रही हैं ग्राउंड लेवल तक वो पहुंच रही हैं कि नहीं पहुंच रही हैं, इस के भी बारे में भी ध्यान देना है। माइनॉरिटीज़ के बीच में जाना है, मुस्लिमों के बीच में जाना है, सिख भाइयों के बीच में जाना है, क्रिश्चियंस के बीच में जाना है, जैन भाइयों के बीच में जाना है, पारसी भाइयों के बीच में जाना है। इनके बीच में जाके हमको उनके उत्थान के लिए काम करना है, जो उनकी मूलभूत परेशानियां हैं उनको समझना है और उन परेशानियों को कैसे हम दूर कर पाएँ इसके बारे में भी काम करना है। तो इस थॉट प्रोसेस के साथ हमने बीजेपी में काम किया और 2022 के चुनाव में आप देखिए बड़ी संख्या में माइनॉरिटीज़ ने भी Bharatiya Janata Party को वोट किया, वोटिंग परसेंटेज बढ़ा है 2022 के चुनाव में भी। तो ये अब दिखाता है कि राष्ट्र निर्माण के लिए सब एकजुट हो गए हैं और सबका विश्वास जो है Bharatiya Janata Party पे अब आ चुका है और सबको ये लगता है कि देश हित की, राष्ट्र हित की बात करने वाली जो एकमात्र पार्टी है वो Bharatiya Janata Party है।
जी, जिस तरह से सीएम योगी ने 100 दिन का खाका तैयार करने के लिए कहा है, इसको किस तरह से देखते हैं और ये कितना अहम है?
ये बहुत अहम है। आप देखिए कि बैठक में अभी हम लोग बने हुए एक हफ्ते से भी अभी हुए हैं और अभी से ही हम लोग फुल एक्शन मोड में हैं। तो ये स्पष्ट एक संदेश चला गया है ग्राउंड लेवल तक कि हम लोग पूरी तरीके से दिन रात मेहनत करके काम करेंगे और हम जैसे 100 दिन का एजेंडा बनाया है वैसे 6 महीने का बनाएंगे, वैसे 1 साल का बनाएंगे, स्टेप बाय स्टेप काम करेंगे। पहले 100 दिन का एजेंडा बनाएंगे और उस एजेंडा पे क्या-क्या हुआ, क्या-क्या बच गया है, क्या-क्या और इम्प्रूव, इम्प्रूव होना चाहिए, ये खाका है। फिर 6 महीने में क्या करना है, 1 साल में क्या करना है, ऐसे सारे खाके तैयार हो रहे हैं। और इससे क्या होगा कि क्विक क्विक एक्शन में हम आ चुके हैं। तो जब हम छोटे-छोटे टारगेट्स बनाएंगे तभी हम बड़ा अचीव कर पाएंगे। इस दिशा में हम काम कर रहे हैं।
जी, आपको सीएम योगी का काफ़ी करीबी माना जाता है, तो उनसे आप, उनकी ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको काफ़ी प्रभावित करती है, कोई ऐसी बात जिससे आपको प्रेरणा मिलती हो?
जो उनकी ईमानदारी के साथ ग्राउंड लेवल पर काम करने की जो उनकी बात है और अपनी चिंता किए बिना लगातार जनता की सेवा करने के लिए लगातार तत्पर रहते हैं, तो उससे हम तमाम युवाओं को एक ऊर्जा मिलती है। हमको एक ऐसा नेता दिखता है कि जिसके नेतृत्व में हम इस Uttar Pradesh को उत्तम प्रदेश बना सक, बना सकते हैं। आप देखिए वो लगातार मतलब 18 घंटे 19 घंटे काम करने वाला एक व्यक्ति हमारे Uttar Pradesh का नेतृत्व कर रहा है। निश्चित तौर पे एक सौभाग्य की बात है हम सभी के लिए और हम सब युवा उनसे प्रेरणा लेके और इस Uttar Pradesh को और बेहतर बनाने की दिशा में पूरी ईमानदारी से काम कर रहे हैं। और जो भी हमारा जो शीर्ष नेतृत्व है, माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, जो भी दिशा निर्देश हमें देंगे हम उस दिशा निर्देश का पूरा ईमानदारी से पालन करेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ।
जी, तो हम इस अपने कार्यक्रम के ज़रिए जो शख्सियत होती है उसके जीवन से जुड़ी कोई एक ऐसी बात जनता तक पहुंचाना चाहते हैं जो जनता ना जानती हो। तो हम जानना चाहेंगे कि आपके जीवन में जो छात्र जीवन रहा है उसमें कोई ऐसी लड़ाई, ऐसा आंदोलन जो कि आपके जीवन में कठिन रहा हो लेकिन उसके बाद आपको काफ़ी खुशी मिली हो।
नहीं, बहुत सारे आंदोलन हैं, जैसे अब इस तरह तो अभी तो देख कई सारा और कोई बात छिपी नहीं, क्योंकि हम लोग तो बीच में रहे, सबके बीच में रहे।
सबसे कठिन आंदोलन?
और हम हम लोग जब हॉस्टल में भी रहते थे लखनऊ विश्वविद्यालय में, फिर उसके बाद हम लोग जहाँ भी कमरे लेकर रहते थे, जब रहते थे दस पंद्रह लोग रहते थे, आ, तो कभी ऐसा प्राइवेसी कोई चीज़ थी नहीं। हम लोग तो जो भी करते थे सबके साथ करते थे, सबके बीच में करते थे। और कई सारे आंदोलन थे, हम लोगों ने छात्र संघ के लिए बहुत काम किया और स्टूडेंट्स के लिए बहुत काम किया। जो तमाम चीज़ें हैं, जैसे कि स्टूडेंट्स की सुविधाओं के लिए अच्छी चीज़ें हो पाए हो पाए, उनके एडमिशन्स अच्छे से हो पाए, सुलभता से एडमिशन्स हो पाए, बिना किसी भेदभाव के और बिना किसी भ्रष्टाचार के एडमिशन हो पाए, इन सब तमाम चीज़ों पे काम किया। एक बार मुझे याद है विधानसभा, हाँ एक चुना विधानसभा घेराव हमने किया था छात्र हित के मुद्दे के लिए। तो उस घेराव में जो है बड़ी संख्या में पुलिस बल ने, तब समाजवादी पार्टी का शासन था, और युवाओं की बात जब हमने उठाई, भैया युवाओं की बात जब हमने उठाई तो आ, तो वहाँ जो है लाठीचार्ज हुआ और बड़ी संख्या में पुलिस वाले थे, तो बहुत मारा गया था हमें, तब बहुत चोटें आई थी। तो वो सब तमाम यादें हैं और उन्हीं यादों के सहारे, उन्हीं भाइयों के सहारे, उन्हीं दोस्तों के सहारे, उन्हीं पदाधिकारियों के सहारे, परिवार के सहारे आज हम यहाँ पहुँचे हैं। और आगे भी इन सब का प्यार, आशीर्वाद, स्नेह मिलता रहेगा। आ, मैं ऐसा यकीन करता हूँ। मैं पूरी ईमानदारी से आ, अपने समाज के लिए, अपने प्रदेश के लिए, अपने देश के लिए आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में हम काम करेंगे, ऐसा पूरा यकीन दिलाता हूँ।
जी, तो जनता को आप क्या कहना चाहेंगे, जनता के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे? और सबसे अहम सवाल कि आपको इस बारे में कब जानकारी मिली कि आपको भी राज्य मंत्री बनाया जा, जा सकता है और राज्य मंत्री बनाया जा रहा है, और उस वक्त आपके मन में कौन से भाव उत्पन्न हुए?
देखिए, सभी के लिए मेरा एक स्पष्ट संदेश है कि भाई देखिए, अगर हम मेहनत करेंगे तो हम कुछ भी हासिल कर सकते हैं। आज ये बात साबित हो चुकी है और तमाम सब चीज़ें हैं, जब हम शपथ लिया हम लोग सब देखे ही जाने ही, और हम लोग को मेहनत से काम करना है, इस समाज को एक बेहतर समाज बनाना है, सबको मिलजुल के एक साथ।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। हमारे साथ Danish Azad Ansari जी जुड़े थे, जिन्होंने अपने जीवन से जुड़ी कुछ अहम बातें बताई हैं। आशा करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नई शख्सियत के साथ और कुछ अनसुनी बातों के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए प्राइम टीवी।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
आपका पसंदीदा न्यूज चैनल प्राइम टीवी अभी तक आप देख रहे थे जियो टीवी, एमएक्स प्लेयर के साथ साथ कई ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर, और अब ये आ गया है नेटविजन के चैनल नंबर 241 पर।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।